नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI classes में। दोस्तों, उत्तराखंड जिला सीरीज में आज हम यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं पौड़ी जनपद के बारे में। पौड़ी जनपद के बारे में हम यहाँ पे डिटेल चर्चा करेंगे, जैसे कि हम अभी तक अन्य जनपदों के बारे में चर्चा कर चुके हैं। यहाँ तक हमारी जो अभी जिला सीरीज चल रही है उसमें पांच जनपद कंप्लीट हो चुके हैं और छठा जनपद ये पौड़ी जनपद है। और इसके बाद हम देहरादून जनपद के बारे में बात कर लेंगे, तो उसके बाद गढ़वाल का हमारा कंप्लीट जिला दर्शन हो जाएगा और उसके बाद हम कुमाऊं के सभी जिलों के बारे में चर्चा करेंगे। तो यहाँ पे हम मैप के माध्यम से आपको सभी चीज़ें जनपदों में जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं एग्जाम के जैसे जो भी इम्पोर्टेंट है वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पे आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों तो ये है यहाँ पे पौड़ी जनपद का मैप। मैप आप एक बार अच्छे से देख लो और ये मैप आपको हमारे ऐप में मिल जाएंगे, जिसमें आपको सभी नोट्स और जिला दर्शन के सभी नोट्स उसमें आपको मिल जाएंगे और साथ साथ मैप भी उसमें मिल जाएगा और इंस्टाग्राम में भी आपको मैप मिल जाएगा। तो ये है यहाँ पे पौड़ी जनपद का मैप। और यहाँ पे देखो, पौड़ी जनपद एकमात्र ऐसा जनपद है जो कि सबसे अधिक अन्य जिलों से घिरा हुआ है। और कितने जिलों से घिरा हुआ है? सात जनपदों से घिरा हुआ है। यानी उत्तराखंड के सात जनपदों से कौन सा जनपद घिरा है या सर्वाधिक जनपदों से कौन सा जनपद घिरा है, तो वही पौड़ी जनपद है, यानी पौड़ी गढ़वाल जनपद। और एक अन्य चीज़ है ये है कि यहाँ पे ये जो पौड़ी गढ़वाल है ये आपका गढ़वाल मंडल का मुख्यालय भी है। तो आज हम गढ़वाल मंडल के मुख्यालय के बारे में यहाँ पे यानी पौड़ी के बारे में चर्चा कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखो, इसके अड़ोस पड़ोस में आप देख सकते हो अल्मोड़ा है, चमोली है, रुद्रप्रयाग, टिहरी गढ़वाल, देहरादून, हरिद्वार, नैनीताल है और नीचे इसका यानी दक्षिण में उत्तर प्रदेश भी है। लेकिन उससे पहले इसके इतिहास के बारे में बात कर लेते हैं। इसके भूगोल के बारे में जानने से पहले इतिहास में नज़र डाल देते हैं कि पौड़ी गढ़वाल का इतिहास कैसा कैसा रहा है। तो आप जानते होंगे कि यहाँ पर काफ़ी समय तक परमार वंशों का शासन रहा और पौड़ी गढ़वाल भी जो परमार वंश के शासक थे उनके अधीन रहा। उसके बाद एक राजा आते हैं पंवार वंश के अंतर्गत, यानी परमार वंश के अंतर्गत गढ़वाल के राजा अजयपाल। उन्होंने यहाँ पे अपनी राजधानी, पहले परमार वंश की राजधानी कहाँ हुआ करती, इतिहास में मैंने आपको काफ़ी चीज़ें बता रखी इसके बारे में, चांदपुरगढ़ हुआ करती थी। और अजयपाल ने चांदपुरगढ़ से सर्वप्रथम अपनी राजधानी कहाँ स्थानांतरित की, देवलगढ़ की। देवलगढ़ कहाँ है? ये भी पौड़ी गढ़वाल जनपद के अंतर्गत ही आता है। उसके बाद देवलगढ़ के बाद अजयपाल ने अपनी राजधानी श्रीनगर स्थानांतरित की। श्रीनगर भी पौड़ी गढ़वाल जनपद के बारे के अंतर्गत ही आता है। तो कुल मिला के देवलगढ़ और श्रीनगर कहाँ है आपके पौड़ी गढ़वाल जनपद के अंतर्गत आते हैं, जो कि पंवार वंश के राजाओं की राजधानी रह चुके हैं। इनके बारे में मैंने आपको इतिहास में डिटेल्स बताया था, तो इतिहास की वीडियो आपको देखी होगी, आपको ये सारी चीज़ें आती होंगी। अब श्रीनगर अजयपाल से लेकर और प्रद्युम्न शाह तक श्रीनगर राजधानी रही थी गढ़वाल के पंवार वंशों की। लेकिन उसके बाद जब 1804 में खुड़बुड़ा नामक युद्ध हुआ, लड़ा गया, तो यहाँ पे गढ़वाल वंश, जो गढ़वाल सेना थी, प्रद्युम्न शाह की सेना थी, वो उसको हार का सामना करना पड़ा था और यहाँ पे 1804 में गोरखाओं का आधिपत्य हो गया था इस क्षेत्र में। तो पौड़ी गढ़वाल क्षेत्र भी गोरखाओं के अधीन हो गया। उसके बाद 1804 से लेकर और 1815 तक यहाँ पे गोरखाओं ने शासन किया और काफ़ी अत्याचार किए। उसके बाद यहाँ पे ब्रिटिश शासन आया। ब्रिटिश शासनों ने यहाँ पे गोरखाओं को भगाया और जो राजा थे वहाँ पे सुदर्शन शाह गढ़वाल के जो राजा थे उनको टिहरी रियासत का हिस्सा दिया। टिहरी के बारे में आपको पहले बता चुका हूँ। टिहरी में आपको वहाँ पे कुछ हिस्सा उत्तर Uttarkashi हो गया, कुछ हिस्सा रुद्रप्रयाग और चमोली का, ये क्षेत्र टिहरी रियासत के अंतर्गत आते थे। और जो ब्रिटिश गढ़वाल था वो आ गया आपका पौड़ी गढ़वाल का पूरा हिस्सा। और ब्रिटिश गढ़वाल का मुख्यालय कहाँ बनाया गया उस टाइम, जो कि पंवार वंशों की उस टाइम राजधानी थी पहले श्रीनगर में। तो ब्रिटिश गढ़वाल का मतलब 1815 में यहाँ पे ब्रिटिश के अंतर्गत आ गया था ये, ब्रिटिश गढ़वाल के नाम से इसको जाना गया और इसका मुख्यालय कहाँ बनाया गया, श्रीनगर में बनाया गया। उसके बाद 1840 में क्या हुआ कि ब्रिटिशों ने यानी अंग्रेजों ने श्रीनगर से ब्रिटिश गढ़वाल का मुख्यालय हटाकर कहाँ स्थानांतरित कर दिया, पौड़ी में कर दिया। और पौड़ी इस प्रकार से एक नए जनपद के रूप में इसका स्थापना हुई पौड़ी गढ़वाल की 1840 में। तो पौड़ी गढ़वाल की स्थापना कब हुई, 1840 में हुई। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इस प्रकार से भी एक बार क्वेश्चन बन चुका है कि श्रीनगर से पौड़ी गढ़वाल ब्रिटिशों ने अपनी मतलब यानी ब्रिटिशों ने जो ब्रिटिश गढ़वाल का मुख्यालय था वो श्रीनगर से पौड़ी कब स्थानांतरित किया, तो वो किया 1840 में। और पौड़ी को उन्होंने 1840 में एक नए जनपद के रूप में स्थापित किया। तो पौड़ी गढ़वाल की स्थापना 1840 में ब्रिटिश शासन के अंतर्गत हुई और पौड़ी गढ़वाल एक जिले के रूप में इसकी स्थापना हुई 1840 में और ये ब्रिटिश गढ़वाल का एक जिला बना। तो ये चीज़ आपको इसके इतिहास के बारे में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। उसके बाद 1969 में एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है, 1969 में क्या हुआ, गढ़वाल मंडल का गठन हुआ और गढ़वाल मंडल का मुख्यालय कौन बनाया गया, पौड़ी गढ़वाल को ही बनाया गया। तो गढ़वाल मंडल का मुख्यालय कौन है, पौड़ी गढ़वाल है। तो ये सारी चीज़ें इतिहास के बारे में जो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट थी वो मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी हैं। और पौड़ी जनपद है जो उसका मुख्यालय भी कहाँ है, पौड़ी गढ़वाल ही है। और इसका क्षेत्रफल है 5329 वर्ग किलोमीटर। अब देखो इसके भूगोल के बारे में देख लो, यहाँ पे ये घिरा हुआ है सात जनपदों से। कौन कौन है यहाँ पे देखो, नैनीताल, दूसरा है अल्मोड़ा, तीसरा है चमोली, चौथा है रुद्रप्रयाग, पांचवा है टिहरी गढ़वाल, छठा है देहरादून और सातवां है हरिद्वार। तो ऐसा कौन सा जनपद है जो कि उत्तराखंड के सात जनपदों से यानी सर्वाधिक जनपदों से सीमा बनाता है, तो वो है आपका पौड़ी गढ़वाल। इस टाइप से एक क्वेश्चन बन चुका है पहले। अब देखो, और एकमात्र ये राज्य से किस राज्य से सीमा बनाता है, ये बनाता है उत्तर प्रदेश से, जो कि इसके दक्षिण में है। तो अब देखो पूर्व में कौन कौन से जनपद हैं तो अल्मोड़ा और नैनीताल हो गया पौड़ी गढ़वाल के पूर्व में, पश्चिम में हो गया आपके हरिद्वार और देहरादून। जबकि उत्तर में कौन कौन से हो गए? टिहरी, रुद्रप्रयाग और चमोली। ये तीन जनपद टिहरी, रुद्रप्रयाग और चमोली पौड़ी गढ़वाल यानी पौड़ी जनपद के उत्तर में हो गए। और दक्षिण में कौन हो गया? एकमात्र राज्य उत्तर प्रदेश इसके दक्षिण में आता है। तो ये चीज़ें आपको नोट करनी है कि ये सात जनपदों से सीमा बनाता है, सर्वाधिक सात जनपदों से। अब देखते हैं यहाँ पे राष्ट्रीय राजमार्ग यानी नेशनल हाईवे कौन कौन से गुजरते हैं पौड़ी गढ़वाल जनपद में। तो देखो सबसे पहले एक ये है एन एच पाँच सौ चौंतीस, फाइव थ्री फोर, ये कहाँ से आ रहा है? तो ये आता है यहाँ पे उत्तर प्रदेश के मेरठ, बिजनौर, नजीबाबाद और उसके बाद एक कोटद्वार में प्रवेश करता है, कोटद्वार से दुगड्डा, सतपुली होते हुए और आपका जाता है पौड़ी में। तो ये है यहाँ पे एन एच पाँच सौ चौंतीस जो कि मेरठ, बिजनौर, नजीबाबाद, कोटद्वार और पौड़ी तक जाता है। उसके बाद जो दूसरा नेशनल हाईवे है वो है आपका एन एच तीन सौ नौ, ये है यहाँ पे एन एच तीन सौ नौ। ये कहाँ से आता है? तो ये आता है रामनगर नैनीताल से। यहाँ है नैनीताल, नैनीताल का रामनगर, तो यहाँ से आ रहा है नेशनल हाईवे यानी राष्ट्रीय राजमार्ग तीन सौ नौ रामनगर नैनीताल से होते हुए फिर ये पहुँचता है थलीसैंण, ये है यहाँ पे, और पाबो होते हुए ये आगे बढ़ जाता है और उसके बाद यहाँ पे मिल जाते हैं। और उसके बाद यहाँ पे देखो ये किस में मिल रहे हैं, ये मिल जाता है एन एच सेवन में। ये एन एच सेवन है जो कि कहाँ से आता है, दिल्ली से होते हुए फिर बद्रीनाथ और माणा तक ये जाता है एन एच सेवन, तो ये इसमें जुड़ जाता है। तो कुल मिला के तीन नेशनल हाईवे आपको ध्यान रखने हैं, एन एच पाँच सौ चौंतीस और एन एच तीन सौ नौ तो बिल्कुल सेंटर में गुजरते हैं पौड़ी गढ़वाल जनपद के, बाकी ये किनारे से गुजरता है ये टिहरी और इधर ये देहरादून से और पौड़ी के बीच सीमा शेयर कर रहा है। इधर टिहरी और पौड़ी गढ़वाल जनपद की सीमा बनाते हुए ये राष्ट्रीय राजमार्ग जो एन एच सेवन है जो बद्रीनाथ माना जाता है, ये यहाँ पे ये सीमा बना रहा है। तो दो जो राष्ट्रीय राजमार्ग है वो बिल्कुल सेंटर से यहाँ पे गुजरते हैं। अब इसके नदी सिस्टम की बात कर लेते हैं कि कौन कौन सी नदियाँ यहाँ पे पौड़ी गढ़वाल जनपद में गुजर रही हैं। तो यहाँ पे देखो, एक तो जो रुद्रप्रयाग से आ रही है अलकनंदा, और ये यहाँ पे इधर यहाँ पे एक धारी देवी मंदिर भी है, और मतलब ये पौड़ी गढ़वाल क्षेत्र के ही अंतर्गत आता है, श्रीनगर के अंतर्गत आता है। और यहाँ पे अलकनंदा नदी पर कौन सा डैम है, श्रीनगर जल विद्युत परियोजना। यानी यहाँ से एक सुरंग निकल रखी है, श्रीनगर में जो लोग रहते होंगे उनको पता होगा। और वो डैम कहाँ है, चौरास में है, लेकिन डैम वो यहाँ पे बना हुआ है। तो कुल मिला के अलकनंदा नदी पर पौड़ी गढ़वाल में कौन सा डैम बना हुआ है, और धारी देवी मंदिर भी उसी डैम के ऊपर है। पहले धारी देवी मंदिर का जो मंदिर था मुख्य स्थल वो नीचे था, लेकिन जैसे ही यहाँ पे श्रीनगर जल विद्युत परियोजना का निर्माण हुआ तो उस मंदिर को ऊपर उठाया गया है और डैम के बीचों बीच वो मंदिर खड़ा है वहाँ पे। धारी देवी मंदिर काफ़ी प्रसिद्ध मंदिर है। जब मैं पौड़ी गढ़वाल के मंदिरों के बारे में आपको बताऊंगा तो काफ़ी इंटरेस्टिंग मंदिर है पौड़ी गढ़वाल जनपद में भी, तो उनके बारे में काफ़ी डिटेल्स आपको समझाऊंगा। तो यहाँ पे धारी देवी मंदिर है और इसी अलकनंदा नदी पर श्रीनगर जल विद्युत परियोजना है। तो यहाँ पे नदी के साथ साथ उसमें कौन कौन सी परियोजनाएं हैं और कहाँ कहाँ पे है वो मैं आपको यहाँ पे समझाऊंगा, तो आपको एक एक करके ये नोट करनी है। उसके बाद वहाँ से अलकनंदा नदी आगे बढ़ती हुई श्रीनगर से गुजरती है। यहाँ पे श्रीनगर है, तो श्रीनगर कौन सी नदी के तट पर बसा हुआ है? अलकनंदा नदी के तट पर बसा हुआ है। उसके बाद अलकनंदा नदी आगे बढ़ती है और कहाँ पहुँच जाती है? देवप्रयाग पहुँच जाती है। लेकिन देवप्रयाग आपका कहाँ है? ये देवप्रयाग आपका टिहरी जनपद क्षेत्र के अंतर्गत आता है। तो कुल मिला के सीमा बिल्कुल यहाँ पे टिहरी जनपद की और पौड़ी जनपद की सीमा यहाँ पे, लेकिन जो देवप्रयाग क्षेत्र वो टिहरी जनपद का हिस्सा ही आपको नोट करना है। तो यहाँ से भागीरथी आ रही है और फिर वो देवप्रयाग में मिल जाती है और यहाँ से फिर गंगा नदी आगे बढ़ते हुए टिहरी और पौड़ी की सीमा बनाते हुए आगे बढ़ती है। तो यहाँ पे फिर ये, अब देखो एक और चीज़ आप ध्यान रखना, इतिहास की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे कीर्तिनगर भी है, लेकिन वो टिहरी क्षेत्र में आता है। ये भी कीर्तिनगर भी आपका पंवार राजाओं की क्या रह चुकी है, राजधानी रह चुकी है। कीर्ति शाह ने कीर्तिनगर की स्थापना की थी, लेकिन वो पौड़ी वो टिहरी क्षेत्र में आता है। मैंने आपको टिहरी गढ़वाल की जो जिला सीरीज बताए थे उसमें मैंने आपको बताया था। तो फिर गंगा नदी यहाँ से आगे बढ़ रही है और यहाँ पे एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है, पटना जलप्रपात। पटना जलप्रपात कहाँ है? वैसे ये ऋषिकेश में आता है, लेकिन यहाँ पे जो क्षेत्र ये पौड़ी गढ़वाल क्षेत्र के अंतर्गत आ रहा है। जो ऋषिकेश है उसमें उसका कुछ हिस्सा यहाँ पे पौड़ी में आता है, कुछ हिस्सा टिहरी में आता है, कुछ हिस्सा क्या है देहरादून में आता है। तो ऋषिकेश इतना बड़ा है, वहाँ पे जो फैला हुआ वो ऐसा मतलब ऋषिकेश तो एक जनपद है नहीं, तो ऋषिकेश का कुछ हिस्सा कहाँ है, पौड़ी जनपद में है, कुछ हिस्सा टिहरी जनपद में है और कुछ हिस्सा देहरादून जनपद में है। तो पटना वाटरफॉल यहाँ पे ऋषिकेश में है, लेकिन ये आपका पौड़ी गढ़वाल जनपद में आता है और ये बिल्कुल यहाँ पे गंगा नदी के निकट में स्थित है। और उसके बाद यहाँ पे स्वर्गाश्रम है और आगे बढ़ती हुई है फिर जो गंगा नदी है यहाँ पे देहरादून और पौड़ी जनपद की सीमा बनाती है और कहाँ पहुँच जाती है, आपकी पहुँच जाती है हरिद्वार में। लेकिन हरिद्वार पहुँचने से पहले यहाँ पे एक चीला परियोजना है। तो चीला परियोजना आपकी गंगा नदी पर है। गंगा नदी पर कौन कौन सी परियोजनाएं हो गई पौड़ी जनपद में? एक तो चीला परियोजना है जो बिल्कुल गंगा नदी पर है, और एक यहाँ पे श्रीनगर जल विद्युत परियोजना है, ये कौन सी नदी पर है? अलकनंदा नदी पर है। तो अलकनंदा और भागीरथी मिलकर यहाँ पे गंगा नदी बनाती है और आगे यहाँ पे चीला परियोजना पौड़ी गढ़वाल जनपद में स्थित है गंगा नदी पर। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं अब नयार नदी की। तो नयार नदी काफ़ी प्रसिद्ध नदी है पौड़ी गढ़वाल में और यहाँ पे ये निकलती है दूधातोली श्रेणी से।
दूधातोली श्रेणी को उत्तराखंड का पामीर भी कहा जाता है। मैंने जब यहाँ पे आपको उत्तराखंड के भौगोलिक विस्तार, भौगोलिक स्थिति के बारे में वीडियो बना रखी है मैंने, तो वहाँ पे मैंने आपको काफ़ी डिटेल्स इसके बारे में समझाया था दूधातोली श्रेणी के बारे में, जो कि उत्तराखंड का पामीर है। और जो दूधातोली श्रेणी है ये आपका तीन जनपदों में फैला हुआ है, एक पौड़ी गढ़वाल हो गया, एक अल्मोड़ा हो गया और एक चमोली हो गया। तो काफ़ी बड़ी ये श्रेणी है, इसलिए इसको उत्तराखंड का पामीर कहा जाता है। और इसी दूधातोली श्रेणी से पांच नदियां निकलती हैं, मैंने आपको बताया था कई बार। इनमें से दो जो प्रसिद्ध नदी है, एक पश्चिमी नयार है, एक पूर्वी नयार है, और ये दोनों आपकी पौड़ी गढ़वाल जनपद में बहती हैं। तो ये देखो यहाँ पे ये आ रही है पूर्वी नयार और ये है पश्चिमी नयार, और ये कहाँ पे संगम करती है? सतपुली में संगम करती है। सतपुली में पूर्वी नयार और पश्चिमी नयार का संगम कहाँ होता है? देखो निकल तो दोनों, उद्गम कहाँ से हो रहा है दोनों का? दूधातोली श्रेणी से हो रहा है, लेकिन पश्चिमी नयार और पूर्वी नयार संगम कहाँ पे कर रही है? सतपुली में कर रही है। और उसके बाद सतपुली के आगे इसको नयार नदी या नाद गंगा के नाम से भी जाना जाता है। और ब्यास घाट में, पौड़ी के ब्यास घाट में पहुंचकर ये किससे संगम करती है? गंगा नदी से संगम करती है। तो कुल मिला के नयार नदी निकल कहाँ से रही है? पूर्वी नयार पश्चिमी नयार दूधातोली श्रेणी से। पूर्वी नयार पश्चिमी नयार का संगम सतपुली में होता है। और नयार नदी गंगा नदी से कहाँ पे संगम करती है? तो ब्यास घाट में संगम करती है। अब देखो यहाँ पे कौन कौन सी परियोजनाएं हैं पूर्वी नयार और पश्चिमी नयार में। तो पूर्वी नयार में यहाँ पे आप देख रहे हो बीरोखाल है, बीरोखाल के निकट से होकर गुजरती है पूर्वी नयार। तो इसी बीरोखाल में यहाँ पे दुनाब परियोजना है। कौन सी परियोजना है? दुनाब परियोजना है पूर्वी नयार नदी पर। और इस दुनाब परियोजना का लोकार्पण 10 दिसंबर 2017 को मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र रावत ने किया था। और इस परियोजना की जो कुल विद्युत उत्पादन क्षमता है वो 1500 किलोवाट की है। तो कुल मिला के दुलाब दुनाब परियोजना कौन सी नदी पर है? पूर्वी नयार नदी पर बीरोखाल में स्थित है। और एक अन्य परियोजना है जो पश्चिमी नयार पर है, वो है दुजाऊ परियोजना। तो कुल मिला के दो परियोजनाएं हैं नयार नदी पर, दुनाब परियोजना है पूर्वी नयार पर और दुजाऊ परियोजना है पश्चिमी नयार पर। तो अब आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि कौन कौन सी परियोजनाएं हैं नयार नदी पर और नयार नदी सिस्टम आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद यहाँ पे एक अन्य नदी है जो कि निकल यहीं से रही है। कहाँ से? दूधातोली श्रेणी से निकल रही है। यहाँ पे मैप में मैंने आपको वहाँ यहाँ पे वो, वो दर्शाना वो मैं दर्शा नहीं पाया यहाँ पे। तो कुल मिला के जो पश्चिमी सॉरी हाँ पश्चिमी रामगंगा नदी है, ये दूधातोली श्रेणी से ही निकल रही है और यहाँ पे कालगढ़ कालागढ़ नामक स्थान पर ये राज्य से सॉरी मतलब हाँ राज्य से ही लगा लो आप, क्योंकि पौड़ी जनपद से बाहर निकल जाती है और कहाँ पहुँच जाती है? उत्तर प्रदेश में पहुँच जाती है। तो अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन बनता है कि पश्चिमी रामगंगा कौन से स्थान पर राज्य से बाहर निकलती है या पौड़ी गढ़वाल से बाहर निकलती है, पौड़ी गढ़वाल जनपद से, तो कालागढ़ नामक स्थान पर। और इसी पश्चिमी रामगंगा में कालागढ़ नामक स्थान पर कौन सी परियोजना है? कालागढ़ बांध परियोजना भी है। तो कालागढ़ बांध परियोजना कौन सी नदी पर है? पश्चिमी रामगंगा पर है। ये आपको नोट करना है। पश्चिमी रामगंगा का उद्गम भी दूधातोली श्रेणी से है और ये यहाँ पे यानी कालागढ़ नामक स्थान पर उत्तर प्रदेश के लिए निकल जाती है। उसके बाद जो पश्चिमी रामगंगा है वो आगे चलकर कन्नौज के निकट उत्तर प्रदेश में गंगा नदी से मिल जाती है। तो ये भी एक गंगा नदी की प्रमुख सहायक नदी है। उसके बाद एक अन्य नदी भी है यहाँ पे, खो नदी। खो नदी कहाँ से बहती है? तो यहाँ पे ये दुगड्डा के निकट से होते हुए बहती है। अब इसका उद्गम एग्जैक्ट पता नहीं है क्योंकि ये छोटी छोटी ये स्थानीय नदी है, तो कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाती है एग्जाम के जैसे बताने के लिए, तो मैं आपको बता देता हूँ। वैसे एक स्थानीय नदी है, ज़्यादा प्रसिद्ध नहीं है। तो जो खो नदी है वो शुरुआत में दो नदियों से मिलकर बनती है। एक यहाँ पे लंगूरगढ़ है और एक सिलगाड़ है। तो यहाँ पे ये दोनों नदियाँ दुगड्डा के निकट ही मिलती है और उसके बाद इसको खो नदी के नाम से जाना जाता है और आगे इसको स्नेह नदी के नाम से भी जाना जाता है और फिर ये उत्तर प्रदेश में चली जाती है। ये नदी ये आ रही है उत्तर प्रदेश में और उसके बाद ये आगे आपकी धामपुर नामक स्थान पर उत्तर प्रदेश में रामगंगा से मिल जाती है। तो जो ये खो नदी है किसकी सहायक नदी है? रामगंगा की सहायक नदी है। और उसके बाद वो रामगंगा भी, जैसे मैं आपको बता चुका हूँ, उत्तर प्रदेश में कन्नौज के निकट गंगा नदी से मिल जाती है। एक अन्य नदी है जो कण्वाश्रम के निकट से होते हुए बहती है, मालिनी नदी। तो यह क्वेश्चन कई बार बन चुका है। मालिनी नदी यानी कण्वाश्रम के निकट से कौन सी नदी बहती है? मालिनी नदी। या कण्वाश्रम कौन सी नदी के निकट पर बसा हुआ है? तो मालिनी नदी के निकट पर बसा हुआ है। तो ये सारी नदियां जो नदी सिस्टम था पौड़ी जनपद का, वो मैंने आपको यहाँ पे कंप्लीट बता दिया है। और एक आपको जलप्रपात भी याद रखना है, पटना जलप्रपात। और एक कुंड भी आपको ध्यान रखना है, ताराकुंड। ताराकुंड कौन से जनपद में है? तो यह है आपका चमोली जनपद में है ताराकुंड। तो दोस्तों आज मैंने आपको चमोली जनपद के इतिहास के बारे में, इसके भूगोल के बारे में, नेशनल हाईवे और साथ ही साथ यहाँ पे नदी सिस्टम और प्रमुख परियोजनाएं, जलप्रपात और कुंडों के बारे में बताया। और ये पार्ट वन था। पार्ट टू में हम आपको पौड़ी गढ़वाल जनपद के प्रमुख पर्यटक स्थल और प्रमुख मंदिरों के बारे में चर्चा करेंगे। और पार्ट थ्री में कंप्लीट हो जाएगा पौड़ी जनपद, जिसमें हम आपको प्रमुख मेले और प्रशासनिक ढांचा और अन्य जो भी टॉपिक बचेंगे वो हम पार्ट थ्री में कवर कर लेंगे। और उसके बाद इसका एमसीक्यू प्रैक्टिस सेट लेके आएंगे, जिससे आपकी आपको पता चल सके किस टाइप के यहाँ पे क्वेश्चन बनते हैं। तो दोस्तों अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि हमारी इस सीरीज़ से सभी को फ़ायदा मिल सके। और आपको इस सीरीज़ कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताएं। सारे नोट्स आपको कहाँ मिल जाएंगे? हमारे uttarakhand gk ऐप में मिल जाएंगे। जिसके पास ऐप नहीं है वो प्ले स्टोर में सर्च कीजिए उत्तराखंड जनरल नॉलेज ऐप, सबसे ऊपर आ जाएगा हमारा ऐप, एस जे ग्रुप का वो ऐप है। और सारे नोट्स, JARDHARI CLASSES के सारे नोट्स और साथ ही साथ सभी ये मैप आपको हमारे उस ऐप में मिल जाएंगे। और मैप आपको इंस्टाग्राम में भी मिल जाएगा, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इंस्टाग्राम में आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।